Hyundai ने recently Creta N line launch कर दी है, जो कि क्रेटा का स्पोर्टियर वर्जन है। एंड Creta N line के टॉप वेरिएंट N10 turbo DCT की एक्स शोरूम प्राइस 20.3 लाख है, जहां पे इससे सिमिलर प्राइस में आपको किया सेल्टोस का X line variant भी मिल जाता है। seltos X line के टर्बो DCT variant की एक्स शोरूम प्राइस भी 20.3 लाख है, यानी कि Seltos X line and Creta N line दोनों सेम प्राइस पे मिलते हैं। तो क्या आपको न्यू Creta N line लेनी चाहिए या फिर seltos X line? चलिए दोनों cars को कंपेयर करके देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Dimensions की। Creta N line की लेंथ 4330 मिलीमीटर है, जहां पे seltos X line की लेंथ 4365 मिलीमीटर है। Creta N line की विड्थ 1790 मिलीमीटर है, जहां पे seltos X line की विड्थ 1800 मिलीमीटर है। Creta N line की हाइट 1635 मिलीमीटर है, जहां पे seltos X line की विड्थ 1645 मिलीमीटर है। Creta N line में आपको 2610 मिलीमीटर का व्हील बेस मिलता है, जहां पे seltos X line में भी आपको सेम 2610 मिलीमीटर का व्हील बेस मिलता है। Creta N line में आपको 190 मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, जहां पे seltos X line में भी आपको 190 मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। एंड Creta N line में आपको 433 लीटर्स का बूट स्पेस मिलता है, जहां पे seltos X line में भी आपको 433 लीटर्स का बूट स्पेस मिलता है। So overall length, height and width wise Seltos X line slightly बड़ी है Creta N line से, जिसके कारण रोड प्रेजेंस में सेल्टोस स्लाइटली बड़ी लगेगी एंड मस्कुलर भी लगेगी कंपेयर टू क्रेटा। बट हाँ, दोनों में same wheel base, same boot space and same ground clearance मिलता है एंड सेम व्हील बेस के कारण दोनों में केबिन स्पेस भी ऑलमोस्ट सेम ही मिलेगा। अब बात करते हैं इंजन की। तो Creta N line में ओनली एक ही इंजन मिलता है, 1.5 लीटर टर्बो पेट्रोल इंजन, जो 158 bhp का पावर एंड 253 Nm का टॉर्क प्रोड्यूस करता है। जहां पे seltos X line में दो इंजन ऑप्शंस मिलते हैं, 1.5 litre diesel engine and 1.5 litre turbo petrol engine, जिसमें डीजल इंजन से 114 bhp का पावर एंड 250 Nm का टॉर्क प्रोड्यूस होता है एंड पेट्रोल इंजन से 158 bhp का पावर एंड 253 Nm का टॉर्क प्रोड्यूस होता है। बट Creta N line में टर्बो पेट्रोल इंजन के साथ मैनुअल एंड DCT automatic ऐसे दोनों ट्रांसमिशन ऑप्शंस मिलते हैं, जहां पे seltos X line में डीजल एंड टर्बो पेट्रोल दोनों में ओनली ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन ही मिलता है, यानी कि आपको मैनुअल ट्रांसमिशन का ऑप्शन नहीं मिलता। अब बात करते हैं Mileage की। तो Creta N line के टर्बो पेट्रोल मैनुअल की क्लेम Mileage 18 kilometre पर लीटर है एंड टर्बो DCT की क्लेम Mileage 18.2 kilometre पर लीटर है। जहां पे seltos X line के डीजल ऑटोमेटिक की क्लेम Mileage 19.1 kilometre पर लीटर है एंड पेट्रोल टर्बो DCT की क्लेम Mileage 17.9 kilometre पर लीटर है। सो दोनों cars में टर्बो पेट्रोल में ऑलमोस्ट सेम ही Mileage आपको मिलेगी, बट seltos X line में डीजल इंजन में आपको हाईवे एंड सिटी दोनों में टर्बो पेट्रोल के कंपेयर में बहुत अच्छी Mileage मिल सकती है। अब बात करते हैं Exterior की।
तो Exterior डिजाइन वाइज दोनों cars की डिजाइन टोटली डिफरेंट है। सो ये आपकी पर्सनल चॉइस पर डिपेंड है कि आपको दोनों में से किस कार की डिजाइन ज़्यादा बेटर लगती है। बट पर्सनली मुझे सेल्टोस की डिजाइन ज़्यादा बेटर लगती है compare to Creta N line. But Seltos X line में आपको ओनली मेट ग्रे कलर का ऑप्शन ही मिलता है, जो कि कई लोगों के लिए नेगेटिव चीज हो सकती है, क्योंकि जिनको मेट ग्रे कलर के सिवा और कोई कलर चाहिए उनको सेल्टोस GT line पे जाना होगा। एक्स लाइन में ओनली उन्हें ग्रे कलर का ही ऑप्शन मिलेगा। जहाँ पे क्रेटा एन लाइन में आपको matte grey, abyss black, white and blue colour ऐसे कई सारे कलर ऑप्शंस मिल जाते हैं। बट अगर बात हो Exterior फीचर्स की तो यहाँ पे दोनों cars में कई सारे फीचर्स कॉमन मिलते हैं, जैसे कि दोनों में आपको panoramic sunroof, 18 inch alloy wheels, shark fin antenna, LED DRL, LED headlights, LED connected tail lights, electrically adjustable ORVM, rear wiper and rear defogger जैसे फीचर्स कॉमन मिलते हैं। बट सेल्टोस एक्स लाइन में आपको LED fog lamps भी मिलते हैं, जहां पे न्यू क्रेटा एन लाइन में आपको फॉग लैम्प्स ही नहीं मिलते। एंड सेल्टोस एक्स लाइन में आपको रेन सेंसिंग वाइपर्स भी मिलते हैं, जो आपको क्रेटा एन लाइन में नहीं मिलते। एंड दोनों cars में आपको ड्यूअल एग्जॉस्ट टिप्स मिलते हैं, बट दोनों में ड्यूअल एग्जॉस्ट की स्टाइलिंग डिफरेंट मिलती है। इसके सिवा दोनों के Exterior में फीचर्स वाइज और कोई बड़ा डिफरेंस नहीं है, बट ओवरऑल Exterior में features wise Seltos X line slightly better है। बट हाँ, कलर ऑप्शंस वाइज आपको क्रेटा एन लाइन में ज़्यादा कलर ऑप्शंस मिलते हैं। अब बात करते हैं इंटीरियर की। तो इंटीरियर में तो वैसे तो दोनों का डैशबोर्ड लेआउट सिमिलर ही है, यानी कि दोनों में आपको फ्लोटिंग ड्यूअल स्क्रीन लेआउट मिलता है। बट क्रेटा एन लाइन का interior black and red theme पे बनाया गया है, जहां पे सेल्टोस एक्स लाइन का interior black and green theme पे बनाया गया है, जिसमें कुछ जगह पे ऑरेंज स्टिचिंग्स भी देखने को मिलती है। एंड सेल्टोस एक्स लाइन में आपको डी कट स्टीयरिंग व्हील मिलता है, जहां पे क्रेटा एन लाइन में 3 स्पोक राउंड स्टीयरिंग व्हील मिलता है। एंड रही बात इंटीरियर फीचर्स की, तो दोनों cars में कई सारे फीचर्स कॉमन मिलते हैं, जैसे कि दोनों में आपको 10.2 इंच की infotainment touch screen, 10 inch digital cluster, dual zone climate control, metal pedals, drive modes, electric parking brake, leatherette seats, ventilated seats, 360 camera, rear AC vents, electric driver seat, connected car features, 60-40 split rear seat, Bose premium speakers and wireless charger जैसे फीचर्स कॉमन मिलते हैं। बट सेल्टोस एक्स लाइन में आपको हेडसअप डिस्प्ले का फीचर भी मिलता है, जो आपको क्रेटा एन लाइन में नहीं मिलता। जहाँ पे क्रेटा एन लाइन में आपको ड्यूअल डैश कैमरा का फीचर मिलता है, जो आपको सेल्टोस एक्स लाइन में नहीं मिलता। एंड सेल्टोस एक्स लाइन में आपको सारी power windows one touch up down के साथ मिलती हैं, जहाँ पे क्रेटा एन लाइन में ओनली ड्राइवर विंडो ही वन टचअप डाउन के साथ मिलती है। सो वैसे तो इंटीरियर वाइज दोनों में ऑलमोस्ट सेम फीचर्स ही मिलते हैं, बट क्रेटा एन लाइन में डैश कैम मिलता है एंड सेल्टोस एक्स लाइन में one touch up down windows and heads up display मिलता है। अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट Safety की।
तो सेफ्टी वाइज दोनों के न्यू फेसलिफ्ट का अब तक क्रैश टेस्ट तो नहीं हुआ, सो दोनों के प्लेटफॉर्म कितने सेफ है वो अभी हम जज नहीं कर सकते। बट अगर बात हो सेफ्टी फीचर्स की तो अब दोनों में आपको लेवल 2 एडास मिलता है, जिसमें auto emergency braking, lane keep assist, high beam assist and adaptive cruise control जैसे कई सारे ऑटोनोमस सेफ्टी फीचर्स मिलते हैं। एंड इसके सिवा दोनों cars में 6 airbag, ABS, EBD, electronic stability control, hill hold assist, TPMS and ISOFIX child seat anchor जैसे सेफ्टी फीचर्स कॉमन मिलते हैं। सो सेफ्टी वाइज तो दोनों कार सेम ही है। अब बात करते हैं राइड एंड हैंडलिंग की। सेल्टोस के सस्पेंशन स्टीफर साइड पे हैं, जिसके कारण handling wise Seltos always better रही है नॉर्मल क्रेटा से। बट अब क्रेटा एन लाइन के साथ क्रेटा एन लाइन के सस्पेंशन भी स्टिफ कर दिए गए हैं, जिसके कारण अब हैंडलिंग में Seltos and Creta N line में भी अब ज़्यादा फर्क नहीं रहेगा। बट हाँ, इसका डाउन साइड ये है कि खराब रास्तों में एंड पॉट होल्स में दोनों cars उतनी कंफर्टेबल नहीं रहेंगी एंड खड्डे केबिन में अंदर तक फील होंगे। तो चलिए फाइनली अब आते हैं कंक्लूजन पे कि आपको क्रेटा एन लाइन लेनी चाहिए या फिर सेल्टोस एक्स लाइन। देखिए, वैसे तो दोनों cars ऑलमोस्ट सेम ही हैं, मतलब कि दोनों में आपको same turbo petrol engine, same space and same features मिलते हैं। बट दोनों के बीच मेन डिफरेंस है तो वो है लुक्स का एंड एक दो फीचर्स का। एंड दूसरा मेन डिफरेंस है वो है डीजल इंजन का। सेल्टोस एक्स लाइन में आपको डीजल इंजन का ऑप्शन मिलता है, जहां पे क्रेटा एन लाइन में वो नहीं मिलता। सो जिनको पावर एंड माइलेज दोनों चाहिए एंड उसके साथ अलग दिखने वाली कार चाहिए, उनके लिए सेल्टोस एक्स लाइन बेटर रहेगी। बट अगर आप टर्बो पेट्रोल इंजन में दोनों में कंफ्यूज हो तो वहां पे आपको इन दोनों में से जिसका लुक्स बेटर लग रहा हो वो आप ले सकते हो। एंड अगर आप एक कार एंथुसियास्ट हैं एंड आपको टर्बो पेट्रोल के साथ प्रॉपर मैनुअल ट्रांसमिशन वाली स्पोर्टी कार चाहिए तो वहां पे आपके लिए क्रेटा बेटर रहेगी। तो ये था हमारा comparison Hyundai Creta N line and Kia Seltos X line के बीच। अगर आपको इन दोनों में से कोई एक कार चूज करनी तो आप कौन से कार पसंद करेंगे, किया सेल्टोस एक्स लाइन या फिर Hyundai Creta N line? आपकी चॉइस हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। सो बस आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। और जाने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और उस बेल आइकन बटन को दबा दीजिएगा। Thank you.